उधारन साथ मान ग्याद कीजिए 5 sin square 30 degree प्लस cos square 45 degree माइनस 4 10 square 30 degree अपाउन 2 into sin 30 degree into cos 30 degree प्लस 10 45 degree यहाँ पे हमको एक बेंजग दिया है और उस बेंजग का मान ग्याद करना है यह बेंजग कोणों पर अधारित है इसमें कुत्रकोण मितियन पात के कोण लिखे गये हैं और उसका मान ग्याद करना है यह इस प्रकार का बेंजग है पाँच साइन का वर्ग तीसंस यह और धन कास मेतालीसंस का वर्ग रिन चार तेन तीसंस का वर्ग बटा दो गुणा साइन तीसंस कास तीसंस गुणा में और धन तेन पैतालीस अंस इसका मान हमको ग्याद करना है इसके लिए साइन तीसंस का मान ग्याद हो कास पैतालीसंस का मान ग्याद हो तेन तीसंस का मान ग्याद हो और कास तीसंस और तेन पैतालीसंस का मान जदी ग्याद हो तो इस ब्यंजग का मान हम ग्याद कर सकते हैं अपसे पहले, इस भьяन्जग को हम ऐसे लिख लें, कि 5, sign breast辦 30 anse लिखा है, उसको हम ऐसे लिख सकते हैं, sign 30 anse का वर्ग रथाथ, ये स्क्वेर हो जायागा इसका, और इसको 80, इसको 45 हम पढ़ते हैं, और इसको लिखते हैं, ऐसे Science 45 रथाथ, कास पैतालीसंस और इसका स्क्वेर माइनस यह 4 और 10 स्क्वेर 30 डिग्री पढ़ते हैं और लिखेंगे इसको ऐसे 10 30 डिग्री और इसका स्क्वेर तो हमको साड़ी में siitäसंस की 55 यूर 10 आलिसंस मान मालूम है और यहां रखेंगे तो उसके वर्ग करने पर हमको इसके व्यंजक के मान हमको पता हो जाएंगे इसको हम फिर लिख लें 2 इंटू साइन 30 डिग्री कास 30 डिग्री और प्लस 10 45 डिग्री अर्थाद दो गुना साइन 30 संसर कास 30 संसर धन 10 45 संसर यहां इनके हम मान रखेंगे यहां पर हम मान रखते चले जाते यह 5 है साइन 30 का मान कितना होता है तो त्रिक्वर्ण मिती साड़ी में आप पाएंगे साइन 30 का मान होता है 1 बटा 2 यहां रखे मान 1 बटा 2 1 बटा 2 का वर्ग हो गया ऐसे ही कॉस पैताली संसंस का मान एक बटा वर्ग मूल 2 होता है इसका भी वर्ग हो जाएगा फिर माइनस 4 10 तीसंस का मान हम जानते हैं एक बटा वर्ग मूल 3 तो इसका हो जाएगा यह वर्ग बटा बटा 2 इंटू साइन 30 तो यह 2 तो रहेगा ही इंटू साइन 30 का मान होगा एक बटा दो कास 30 का मान होता है वर्गमूल तीन बटा दो और तेन पैताली संस का मान होता है एक तो यहाँ पर हमने अभी केवल मान रखा अब इसको सरल करते हैं तो पांच पांच ही रहे गए एक बटा दो का वर्ग मतलब एक बटा दो गुणा एक बटा दो तो यह हो जाएगा एक बटा चार ऐसे ही एक बटा दो वर्गमूल दो का वर्ग है तो हमको यह मालूम है कि वर्गमूल दो गुणा वर्गमूल दो यदि हम करते हैं तो यह हो जाता है दो इसलिए जब हम इसका गुणा करेंगे तो यह हो जायागा एक बटा, दो, रिन ठीक ऐसे ही काम हम करेंगे इसमें चार गुणा जैसे आपने वर्ग मूल दो गुणा वर्ग मूल दो बराबर दो लिखा वैसे ही एक बटा मूल तीन का जो वर्ग होगा वो अब लिखा जाएगा एक बटा तीन बटा ये दो और दो हम कटा सकते हैं गुना में है ये दो अंश में है दो भाग में है ये कट जाएगा यहां से हमारे पास मिलेगा वर्ग मूल तीन बटा दो और धन एक इसको फिर हम जब सरल करेंगे अब ये हो जायागा पाँच बटा चार पाँच बटा चार धन एक बटा दो और रिन चार गुना एक बटा तीन लिखा था उसको अब हम लिख लेंगे चार बटा तीन बटा इसको लगुत्तम लेंगे हम यहाँ पर जो लिखा था वर्गमूल तीन यह जैसे हमने लिखा वर्गमूल तीन बटा दो धन एक तो इसका हम वर्गमूल इसका लगुत्तम लेंगे दो और एक का लगुत्तम तो इसको हम फिर अगले चरण में ऐसे हल कर लेते हैं उपर अंश को पहले अलग हल करते हैं उसके बाद फिर हर में भी यही काम करेंगे तो चार दो और तीन का लगुत्तम तो चार और दो का लगुत्तम कितना होना चाहिए? चार और फिर ये तीन के साथ इसका लगुत्तम निकालेंगे तो ये आजाएगा आपका बारा तो उपर जो हमने लगुत्तम निकाला वो हो गया बारा चार से इस बारा को भाग किया तीन बार में चार तिया बारा तीन का गुणा पांच से किया तो पांच तिया पंदरा ही हो जाएगा धन दो से फिर इस 12 को भाग किया दो छक के 12 6 का गुणा एक के साथ में किया तो 6 एक हम 6 3 से 12 को भाग किया तो 3, 4, 2, 4 आया 4 का गुणा इस 4 से किया तो 4, 4, 16 अब इसमें हर वाले भाग को हल करेंगे इसी प्रकार से तो हर में यहाँ पे दो और एक है तो इसका लगुत्तम आ जाएगा दो इस दो से इसको भाग किया एक बार में एक का गुणा वर्गमूल तीन के साथ में होगा यह वर्गमूल तीन हो जाएगा धन है यहाँ धन 1 से फिर 2 को भाग करेंगे तो 2 बार में जाएगा फिर उस 2 का गुणा 1 के 7 में करेंगे तो 2 एकम 2 इसको फिर हम सरल करें तो यहां देखें यह दोनो धन है तो 15 और 6 21 इसको हम लिख लिये 21 21 में से हमको 16 घटाना होगा बटा बारा है यहाँ पर यह बारा है और इसको हम उलट देते हैं इस संख्या को तो इसको उलटेंगे तो यह गुना में आ जाएगा और यह दो उपर और बटा में हम इसको लिखेंगे वर्ग मूल तीन धन दो और इसको हम कोश्टक में लिख लेते हैं क्योंकि यह दोनों एक है तो 21 में से 16 घटाएंगे यह हो जाएगा पांच और यहाँ दो है दो से 12 जो है वो भाग जा सकता है तो दो एकम और दो छके 12 तो यहाँ पर आएगा पांच बटा च्छे और गुना में एक बटा वर्गमूल तीन धन दो अब आप देखते हैं कि यहाँ पर यदि गुना करके भी लिखते हैं तो अंश अंश का गुना हो जाएगा और हर का गुना करेंगे तो हम इसको इस रूप में लिखेंगे कि पांच बटा छे गुना वर्गमूल तीन धन दो तो क्या यह हमारा उत्तर होगा यहाँ पर आप हर को ध्यान से देखिए हर में वर्गमूल तीन धन दो वर्गमूल तीन एक परिमे संख्या है और दो उसके साथ में जुड़ जा रही है तो जो वर्गत, मूल, तीन, धन, दो यह आ रहा है, यह भी एक परिमे संख्या है तो यहाँ हमको इसको परिमे बनाना पड़ेगा तो हर को हम परिमे बनाने के लिए परिमे कारी गुणक से गुणा करते हैं तो इसलिए हम इसको आगे फिर सरल करेंगे इसका पर्मे करन करके तो हम यहाँ पर्मे करन करने वाले है पर्मे करन में क्या हम करने वाले है कि 5 बटा 6 और गुणा में है वर्गमूल 3 धन 2 तो यहाँ पर इस भाग का हम पर्मे करन करने वाले है तो पर्मे करन करने के लिए हम इसको इस धंग से लिखे और इसमें हम पर्मिकरन जब करेंगे तो इसे के यहाँ पर जो धन चिन्न है इसको हम रिन कर देंगे और इससे फिर अंश और हर से हम गुना करेंगे तो वह पर्मिकरन कहलाएगा तो हम इसको ऐसे पहले लिख लेते हैं यह 5 भटा 6 हो गया और इसके साथ में है वर्गमूल तीन धन दो और अब हम जो गुना करने वाले हैं वो किस से गुना करेंगे तो यह वर्गमूल तीन रहेगा यहाँ वर्गमूल तीन धन दो है तो इसका चिन बदल जाएगा तो यह हो जाएगा रिन दो और ऐसे ही यह अंश में किया और हर में भी करेंगे वर्गमूल 3, रिन 2 तो हमने यहाँ पर क्या किया हमने यहाँ पर हर का परमेई करन किया इसको हम लिखेंगे हर का परमेई करन करने पर अंश और अंश का गुना कर ले और हर और हर का गुना कर ले तो इसको और हम सरल करें इसी रूप में यदि लिखते हैं इसको तो पांच का भीतर गुना ना करके हम इसको इसी रूप में लिखें वर्गमूल तीन रिन दो और बटा ये छे रहेगा यहां आप देखेंगे यह A यदि A है और यह B है तो यह A प्लस B हुआ और A माइनस B हुआ तो एक सर्वसमीका हमें पता है बीजगड़ती सर्वसमीका कि यदि A प्लस B और A माइनस B हो तो इसको हम लिख लेते हैं A का वर्ग रिन B का वर्ग और यहाँ पर इस सर्वसमीका के अधार पे नीचे वाले भाग को लिखेंगे तो A की जगह में वर्गमूल 3 दीख रहा है तो इसको हम लिख लेते हैं वर्गमूल 3 का वर्ग और B के जगह में दीख रहा है हमको 2 तो इसको लिख देते हैं दो का वर्ग और इस कोश्टक को हम ऐसे लिख लेते हैं ताकि गलती ना हो ये अब लिखेंगे हम पांच गुणा वर्ग मूल तीन रिन दो बटा छे वर्ग मूल तीन का वर्ग वर्ग मूल तीन का वर्ग का मतलब हुआ वर्ग मूल तीन गुणा वर्ग मूल तीन और ये आएगा अपका तीन तो यहां हम इसको सरल किये यह यह तीन और ये दो का हम ने वर्ग किया तो फिर इसी तरह से 2 का वर्ग बराबर हो जाएगा 2 गुणा 2 बराबर 4 तो यह हो जाएगा 3 रिन 4 तो यह अब ऐसे लिख दें 5 बटा 6 गुणा में हैं आपका वर्ग मूल 3 रिन 2 और बटा 3 में से 4 घटाएंगे तो यह आए आपका रिन एक अब रिन एक आया है हर जो है रिनात्मक आ रहा है हर को रिनात्मक नहीं रखना है तो हम रिन एक से अंशार हर में गुणा कर देंगे तो अब यह क्या हो जाएगा यह यह बन जाएगा 5 ही रहेगा यह 5 बटा 6 हो जाएगा रिन एक से हाँ गुणा करेंगे तो रिन एक गुण रीन एक जो है वो एक हो जाएगा इसलिए नीचे ये छे बन जाएगा और यहां जब हम रीन का गुना करेंगे तो ये जो धन है वो रीन हो जाएगा और जो रीन है वो धन तो इसको हम पलट देंगे आगे पीछे कर देंगे तो ये हो जाएगा दो रिन वर्गमूल तीन इस तरह से इस दिये गए बंज़क का जो मान हुआ वो आपका पांच गुना दो रिन वर्गमूल तीन बटा छे यही इसका उत्तर हुआ